सब्सक्राइब ऑढ़ा बात करेंगे ब्लू स्टेक्स के यूपर जो मेरी बैन हुई थी एक महीने पहले उसके बारे में यहाँ पर यहाँ पर एक महीने पहले बैन हो चुकी थी मैंने आपको एक पोस्ट करके भी बताया हुआ था कि मैंने कोई भी हैक सब्सक्राइब हो चुकी थी अभी मैं आपको उसका प्रूब भी दिखाता हूं अब मैंने बिलीव में एक और नहीं आईडी क्रीट किया विज्यमाई की एंड उस पर मैंने राउंड बहुत सारे मैचेस खेले आईडिया नहीं मुझे कितने मैचेस मैं अभी भी वह फिलाल के लिए मैंचेस वगरह नहीं खेल रहा हूं बट मैंने उस आईडी वो क्रीट कि एंड वहां पर मुझे अभी तक मैंने राउंड उस पर चार या साढ़े-चार केडी मेंटेन करके रखा था एंड बट वहां पर मुझे कोई भी बैंद देखने को नहीं मिला अब मुझे मुझे एक्शुली रिजन नहीं पता कि मेरी आईडी जो थी वो किस वज़े से बै ज़कर आपके आईडी को बैन नहीं करा है मैं पहले क्लियर कर देता हूं यह जो जो इहां पर आपको नोटिस दिक रहा होगा और अकाउंट विल बेंट फॉर एडिटिंग रगुलेशन लॉक्षान ट्रेटीवन ट्रेटीवन ट्रेट एंड अरॉंड दस तारीक आज पास जो मेरी आइडी थी वह रात की क्यारा बज़े अरॉंड बैन हो चुकी थी तो उस टाम पे मैं यहाँ गेम अगर खेल रहा था अचानक से जैसी मैं प्लेन के अंदर एंटर हुआ वहाँ पे मेरी जो आइडी है वह बैन हो गए कुछ की हाइलाइटिंग पॉइंट्स है वहाँ पे क्यों मेरी आइडी बैन हो सकती है पहले रीजन है मास रपोर्टिंग और सब्सक्र ज्यादा में कोई चांसे से कि मास र सब्सक्राइब करते हैं अगर आप एक प्रोप्लेयर मतलब आपको गेम अच्छे से आता है तो वहाँ पे आराम से 15-20 स्किल तो आराम से कोई दिक्कत नहीं हर गेम में कर सकते हैं अगर आप पेशेंस रखते हैं एक्टम एंड सरकल तक के सर्वाइव करते हैं सो मैं आप अरांड हर मैच में मेरे 15-20 थे एंड अपकॉस उसमें रियल प्लेयर्स प्लेयर्स पी आ रहे होंगे तो महां पर मास रिपोर्टिंग हो सकती है और मैंने बहुत सारे गेम खिल ले थे एंड उसमें मेरी जो केडी होगी वह आरांड 8 8 के आसपास की केडी थी शा सेवन चल रहा है उसमें जेफेक्स टूल वगारे की जो सेटिंस थी वो अप्लाय नहीं होती थी मतलब इंगेम नहीं दिखाती थी तो वहां पर हो सकता है कि जेफेक्स टूल की वज़ए से मेरी जो आईडी वो है बैन हो गई हो बट अभी मुझे इसके बाल में नहीं पता सकता क्योंकि मैं अभी भी जी एफेक्स टूल का यूज कर रहा हूं मेरी दूसरी आईडी जो मैंने आपको बताया एक और आईडी मैंने क्रेट किया है उसके बाद भी जो आईडी है वो बैन नहीं हुई एंड उस मैं उस आईडी के अंदर मैं हाई टायर में खेल रहा था हाई टायर फ्रेंट्स वगर के साथ खेल रहा था एस डॉमिनेटर असमास्टर वगर के साथ खेल रहा था तो वहां पर मेरी जो आईडी है उसके उपर बैन नहीं हुई पर सो ब्लू स्टेक्स के ऊपर आईडी बैन होती है दो तीन लोग की आईडी बैन हुई है बट अभी तक मुझे यह नहीं पता कि यहां पर मुझे कोई भी आप देख सकते हैं आप मुझे कोई रीजन भी नहीं दिखा रहा है कि मेरी आईडी कोई वर्चुल मशीन के ऊपर चलाने की वाज़े से हुई है एक सब्सक्राइब आपको यही कहना चाहूंगा कि आपकी जो आईडी है वह आप सेक्योर रखें आप मेन आईडी ना यूज़ करें ब्लू स्टेक्स के उपर खेलने के लिए आपको वीडियो अच्छ लगिए तो वीडियो को लाइक का देन चैनल को सब्सक्राइब करना में बितते हैं कि निए वीडियो में तिल देन बाबाई